चलिए दोस्तों, बनाते हैं आज बिहार की बहुत ही फेमस रेसिपी दालपीठी। कई जगह पे इसे दाल की दुल्हन भी कहा जाता है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और हमारे घर में तो ये सभी को बहुत पसंद है। तो इसके साथ बनाएंगे बैगन भाजा। बैगन भाजा बिल्कुल आसान रेसिपी है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। तो दालपीठी और बैगन भाजा बिहार की फेमस रेसिपी है, तो दोनों रेसिपी को शुरू करते हैं। Sandhya Ji Kitchen Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बनाएंगे हम दाल। तो मैंने लिया है अरहर और मसूर की दाल। तो जैसे हम नॉर्मल दाल बनाते हैं उसी तरीक़ा से दाल बना लेंगे। इसमें हल्दी और नमक डाल दिया है और कम से कम चार सीटी बजा लेंगे इसको। दाल गल जानी चाहिए। जब तक हमारा दाल बन रहा है तब तक हम लगा लेंगे आटा। तो आटा में हल्का सा नमक डाल दिया है मैंने और थोड़ा टाइट ही लगाएंगे और आटा लगा के रख लेते हैं। और चलिए दाल भी हमारा लगभग तैयार हो चुका है। तो अब हम रखेंगे गैस पे एक पतीला। पतीला में डाल देंगे पानी। तो हमने आधा लीटर करीब पानी इसमें डाल के ढक दिया है। पानी जब गर्म हो जाएगा तो हम कुकर में जो दाल बना के रखे हैं इसको डाल देंगे इसी में। ये देखिए इस तरीक़ा से, और इसे हम ढक के उबाल आने देते हैं। गैस को कम कर दिया है मैंने। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च इसको मैंने ग्रेट कर लिया है इस ग्रेटर में डाल के। आप चाहें तो इसको कूट भी सकते हैं या फिर कद्दूकस भी कर सकते हैं। और इसमें डाल देंगे हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। दो तीन चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है। इससे बहुत ही चटपटा बनता है। और ये देखिए अब इसमें उबाल आने देते हैं। गैस को कम कर दिया है मैंने। और जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं उसी तरीक़ा से बड़ी सी रोटी बना लेंगे। तो इस दालपीठी में मसाले बिल्कुल नहीं पड़ते हैं, बिना मसाले के बहुत ही चटपटा बनता है ये। तो देखिए इस तरीके से मैंने बड़ी रोटी बना ली है। आप चाहें तो अलग-अलग डिज़ाइन में भी बना सकते हैं। मैं इस तरीके से बनाती हूँ, गोल गोल इस तरीके से गिलास से कट कर लेंगे। और इसको बनाने का बहुत ही आसान तरीका है। इस तरीक़े से हम चुटकियों से पकड़ेंगे और ये देखिए इस तरीक़ा से दबा देंगे तो एक बिल्कुल फ्लावर की तरह हो जाता है। और इसी तरीक़ा से बना के हम सभी को रख लेंगे। और इधर हमारा दाल में उबाल आ चुका है। अब हमने जितने भी बना के रखे हैं दालपीठी के लिए उन सबको हम डाल देते हैं इसी के अंदर। याद रहे कि गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे, ज़्यादा तेज़ नहीं। इसको बनाने में कम से कम 25 मिनट लग जाते हैं। दाल बनाते समय ही मैंने नमक डाल दिया था। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने अंदाज से डाल दिया था जितना इसमें चाहिए। तो ये देखिए दालपीठी हमारा बन गया है। करीब इसे बनाने में 30 मिनट लग ही गया है और दालपीठी तैयार है। तो चलिए लगाते हैं इसमें तड़का। तो बिना मसाले का बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। इस तरीके से बना के ज़रूर ट्राई करिए। तेल गरम कर लिया है, सरसों और जीरा डालेंगे और लाल मिर्च और कड़ी पत्ता, इनको डाल के ऊपर से तड़का लगाएंगे। लाजवाब हमारा दालपीठी बन के तैयार है। तो चलिए दालपीठी तो रेडी हो गई है। अब बनाएंगे हम बैगन भाजा।
तो बैगन भाजा बनाने के लिए बैंगन को धो लिया है मैंने, ये देखिए। अब हम इसे स्लाइस में कट करेंगे। तो थोड़ा मोटा सब ज़्यादा पतला रखेंगे तो बिल्कुल ये तवे में जाके चिपक जाएगा। तो इस स्लाइस को कम से कम आधा इंच के करीब मोटा रखेंगे। और इसमें याद रखने वाली बात है कि बैंगन को हम काट के नहीं धोएंगे, बैंगन को पहले साबुत ही धो लेंगे, उसके बाद हम स्लाइस में कट करेंगे। तो ये देखिए दो बैंगन मैंने काट के रेडी कर लिए हैं। और एक बर्तन में मैं निकाल लेती हूँ मसाले। तो मैंने आधा चम्मच नमक निकाल लिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ले लिया है, आधा चम्मच गरम मसाला ले लिया है और इन सबको अच्छे से हाथों से मिक्स कर देंगे। और ये बैंगन के ऊपर हम हाथों से इस तरीक़ा से रगड़ते हुए लगा लेंगे। अभी ये सूखा सूखा लग रहा है, पाँच मिनट बैंगन को छोड़ेंगे ना तो नमक पानी छोड़ेगा और बैंगन में अच्छे से ये मसाले चिपक जाएंगे। तो ये सभी बैंगन में हम इसी तरीक़े से मसालों को रगड़ते हुए लगा लेंगे। ये बैगन भाजा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अब ये दाल चावल के साथ या किसी भी चीज़ के साथ बना के खाइए, बहुत स्वादिष्ट लगता है। और ये देखिए इस तरीक़ा से लपेटते हुए सारे मसाले मैंने बैंगन के स्लाइसेस में लगा दिए हैं। पाँच मिनट छोड़ दूंगी, उसके बाद ये थोड़ा सॉफ्ट पड़ जाएगा जब नमक पानी छोड़ेगा तो। और एक नॉन स्टिक तवा का इस्तेमाल कर रही हूँ जिसमें मैंने तेल कम ही डाला है। आप चाहे तो किसी भी तवे पे भी बना सकते हैं। और सरसों का तेल डाल दिया है। और ये देखिए आपको दिख रहा होगा कि नमक पिघल गया है और बैंगन में मसाले अच्छे से चिपक गए हैं। तो इसको हम एक एक स्लाइस को करके तवे पे सेट कर देते हैं और करीब दो मिनट तक पका लेंगे। इसके बाद हम इसे पलटी करेंगे और उलट के पलट के हमें करीब इसे अच्छे से पका लेना है। बैगन भाजा बनाने में भी कम से कम छः से सात मिनट लग गए हैं। और ये देखिए बैगन भाजा तैयार हो गया है और दालपीठी भी हमारी तैयार है। तो चलिए टेस्ट करके बताती हूँ। बहुत ही लाजवाब बना है दोस्तों, इस तरीके से ज़रूर बना के ट्राई करिए। और मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो फटाफट लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।